नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल वी आर ASTROLOGY में। दोस्तों, आज की जीवन शैली ने व्यक्ति को चिड़चिड़ा और गुस्सैल स्वभाव का बना दिया है, जिसका सबसे ज़्यादा असर बच्चों पर देखने को मिलता है। आजकल छोटे-छोटे बच्चे काफ़ी ज़िद्दी होते जा रहे हैं, जिसके कारण उनके परिवारजन को भी काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। इसलिए ज़्यादातर अभिभावकों के प्रश्न भी आते हैं कि उनके बच्चे काफ़ी ज़िद्दी हो गए हैं, इसके लिए कोई उपाय बताइए। दोस्तों, अगर ज्योतिष के माध्यम से देखें तो कुंडली में सूर्य, मंगल और राहु अगर किसी बच्चे की कुंडली में बहुत ज़्यादा पीड़ित होंगे या फिर लग्न को प्रभावित कर रहे होंगे तो वो बच्चा गुस्सैल और जिद्दी स्वभाव का बन जाता है। इसके लिए ज्योतिष के कुछ उपाय बताए गए हैं, अगर उनको पूरे विश्वास के साथ किया जाए तो निश्चित तौर पर सुधार देखने को मिलता है। अगर दोस्तों आज ये उपाय जो हम आपको बता रहे हैं वो आप करते हैं तो निश्चित तौर पर आपके बच्चों के मन को शांत किया जा सकता है और उनके जिद्दीपन को भी दूर किया जा सकता है। तो आते हैं दोस्तों हम उपाय पर। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो अगर बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है और बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है, चिड़चिड़ापन उसमें रहता है, तो आप बुधवार के दिन एक काम करिए कि एक जायफल लीजिए और एक चंदन की गांठ लीजिए। इनको एक धागे में बांधकर बुधवार के दिन बच्चे के गले में धारण करवाइए। ये उपाय बहुत ही अच्छा है और बच्चों की जिद को ये बहुत कम कर देगा। आप ये बुधवार के दिन ज़रूर कीजिए, काफ़ी लाभप्रद सिद्ध होगा। दूसरी बात दोस्तों, बच्चा जिस रूम में सोता है उसमें एक गणेश जी की फ़ोटो ज़रूर लगाएं। बच्चा जब इनके दर्शन करेगा तो उसकी बुद्धि पर सही असर पड़ेगा। ये भी एक अच्छा उपाय है। अगले उपाय की बात करें दोस्तों, अगर बच्चा बहुत ज़्यादा जिद करता है, आपकी बात बिल्कुल भी नहीं मानता है, हमेशा आपके सामने बोलता है, तो इसके लिए दोस्तों आप ये उपाय कर सकते हैं। आपको करना ये है कि दोस्तों शनिवार या फिर मंगलवार के दिन बच्चे को हनुमान मंदिर में लेके जाएं। हनुमान मंदिर में ले जाकर हनुमान जी के बाएं पैर का सिंदूर लेकर उसके माथे पर लगाएं। इससे दोस्तों आपको चमत्कार देखने को मिलेगा और कुछ ही दिन में आपके बच्चे के स्वभाव में आप सुधार महसूस करेंगे। उसका चिड़चिड़ापन, जिद्दीपन दूर होता हुआ आप स्वयं देखेंगे। तो दोस्तों बजरंग बली की कृपा ज़रूर मिलेगी, ये उपाय आप ज़रूर कीजिए। इसके साथ ही दोस्तों छोटे बच्चों को आप गायत्री मंत्र का जाप करना सिखाइए, क्योंकि गायत्री मंत्र में बहुत ही ज़्यादा एक सकारात्मक ऊर्जा होती है। जब बच्चे गायत्री मंत्र का जाप करेंगे तो उनका मन अपने आप शांत होता रहता है। तो आप गायत्री मंत्र पढ़ाने की आदत बच्चों में ज़रूर डालिए, ये बहुत अच्छा सिद्ध होगा। तो दोस्तों आज हमने जो भी आपको ये उपाय बताए हैं आप ज़रूर कीजिए। बच्चों के विकास के लिए ये उपाय बहुत ज़रूरी है। उनके स्वभाव में आप परिवर्तन स्वयं महसूस करेंगे। निश्चित तौर पर आपको ये उपाय करने चाहिए। धन्यवाद।